यह चैप्टर मैं आपको लाइव क्लास में पढ़ा चुकी हूँ एक बार फिर से रिपीट करते हैं एनिमल्स नीड फूड टो ग्रॉड एन्टो इस्टे हल्दी एनिमल्स जो है हल्दी रहने के लिए बड़े होने के लिए भोजन की आवशक्ता उन्हें पड़ती है प्लांट्स चैन में अपने आप बना लेते हैं लेकिन एनिमल्स नहीं बना पाते हैं अपने बोजन के लिए दूसरे जानवरों के मीट पर मास पर निर्भर करते हैं अनिमल्स शोव वैराइटी इन दिया फूद और बीविदिंग हैबिट अनिमल्स में जो विविविवर करके के खाने के अपने तरीके होते हैं अपने फीडिंग की हैबिट्स अलग अलग होती हैं अनिमल्स अर क्लासिफाइड अज हर्बीवर्स ऐर्बड और व्रश विविविवर्स और होते हैं जो अपने बोजन के लिए थीपन्स होते हैं वो herbivorous animals होते हैं, like cow, buffalo, goat, sheep, etc. are the examples of herbivorous. Herbivorous have sharp teeth both in the upper jaw and lower jaw to cut grass and the leaves. The animals like cow and buffalo swallow the food before chewing. Okay students, the next point आता है आपका, it's a carnivorous. Carnivorous कौन से animals होते हैं? Carnivorous वो animals होते हैं, animals that eat the flesh of other animals are known as carnivorous. Carnivorous वो animals होते हैं, जो अपने भोजन के लिए दूसरे जानवरों के मास्ट पर निर्भर होते हैं, जो दूसरे जानवरों का मास्ट खाते हैं, वो carnivorous animals होते हैं. Lion, tiger, fox, etc. are the example of carnivorous. Okay students, next आता है आपका omnivorous. Omnivorous कौन से animals होते हैं? Animals that depend both on plants and animals for their food are known as omnivorous. Omnivorous जो animals होते हैं, वो animals होते हैं, जो प्लांट्स और दूसरे जानवरों के मास्ट पर जो डिपंड दोनों पर डिपंड करते हैं, वो होते हैं, Omnivorous students. Other feeding habits. Mosquito, a mosquito has a long tube to suck the blood with its tube. And mosquito जो होते हैं, एक long tube रखते हैं, जो अब उस tube से इंसानों का खुन चूसते हैं. With the help of suckers and then sucks blood with its mouth, taking care of domestic animals. And domestic animals की हम कैसे कर सकते हैं, animals like cow, buffalo, oxen, etc. help us by doing our work. Therefore, it is a duty, our duty to take care of them. जो animals होते हैं, जो domestic animals होते हैं, students, हमें उनकी care बहुत अच्छे से करनी जाहिए हैं, हमें उने अच्छा healthy खाना देना जाहिए, nutritious food देना चाहिए, और अगर कोई जानवर बीमार पढ़ जाता है, तो उसकी हमें अच्छे तरह देखभाल करनी चाहिए. ओके, students, अब आपकी समझ में आया है animals के पार, good, अगर आपकी समझ में ना आया, तो एक वाइस चैप्टर को अच्छे से read कर लीजीगा, okay, good luck.